सो हेलो एंड कैसे हो सबके सब। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आप सभी के यूजी प्रोग्राम्स के बारे में, क्योंकि काफ़ी बच्चों का डाउट था कि भाई हमारे पास यूजी प्रोग्राम्स का क्या क्या आपका अपडेट होने वाला है। तो let's get started without time waste के। सबसे पहले बात बता दूँ आपसे कि जो वेबसाइट है यार वो नहीं चल रही है, चाहे डिप्लोमा वाले हो चाहे यार आपके यूजी प्रोग्राम्स वाले हो, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आपका यहाँ पे आ रहा है कि आपका admission closes and kindly after try some time, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, सबसे पहले तो इसका मतलब समझो। इसका मतलब ये है यार कि आप सभी का जो है वेबसाइट जो है वो अपडेट हो रही है, ठीक है, अपडेट हो रही है वेबसाइट, और ये जो वेबसाइट है ये अपडेट हो सकती है। और जो भी बच्चों का है आज ओरिएंटेशन को कृपया करके चले जाना, ये फॉर द डिप्लोमा प्रोग्राम्स है, ठीक है। डिप्लोमा प्रोग्राम्स के बाद मैं बात कर रहा हूँ, जिन बच्चों ने फ्रीज कर दिया था सीट अपने सेकंड राउंड तक, वो अपने कॉलेज जो है वो जा सकता है, ठीक है। अन्यथा कॉलेज अगर बाई चांस अगर कोई मिस कर देता है ओरिएंटेशन तो कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। यहाँ पे यूजी प्रोग्राम्स की बात करें तो यूजी प्रोग्राम्स की अभी तक कोई भी अपडेट एज सच आई नहीं है यार। यहाँ से बता दूँ, सबसे पहले तो आपकी रैंक आने वाली है, ठीक है। सबसे पहले आपकी रैंक आने वाली है, और रैंक किस हिसाब से आएगी आपकी, जैसे ही आपका साइन इन करोगे, साइन इन करने के बाद अभी तो फिलहाल के लिए जो आईडी है वो ओपन नहीं हो रही है, बट मैं बता देता हूँ, जैसे ही आप ओपन करोगे उसके बाद आपका अभी नहीं अभी नहीं आएगा ये, ये लगभग लगभग आपका फर्स्ट या सेकंड वीक तक मान के चलो कि आप सभी का जो है वो आने वाला है, ठीक है। फर्स्ट से सेकंड राउंड तक आपका जो है राउंड का, ये फर्स्ट राउंड का जो ये रैंक है वो आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आपकी रैंक निकल रही होगी और रैंक के बाद ही सारी चीज़ें हो रही होगी। अब रैंक किस हिसाब से चलेगी वो बता, मैं बताता हूँ, एक सेकेंड रुक जाओ, मैं आपको दूसरे पीडीएफ पे लेके चलता हूँ। सो, यहाँ पे देख सकते हो आपको कुछ इस प्रकार का ये लास्ट ईयर का 2022 का नहीं, आपका 2021 का ये कुछ कुछ आपका डेटा है, आपका कट ऑफ्स का, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपका जैसे ऊपर डिप्लोमा प्रोग्राम्स का ये मैं पीडीएफ आपके ग्रुप में डाल दूंगा, हमारे ग्रुप्स का जो है ऑफिशियली, ठीक है, वो ग्रुप ज्वाइन हो जा रहा है। ग्रुप जिन्होंने अगर ज्वाइन नहीं कर रखा है वो तो ग्रुप में ज्वाइन हो जाए, सबसे पहले तो बात तो ये है, ठीक है। यहाँ पे मैं बता दूँ इस प्रकार से आपका कुछ कुछ रैंक्स आने वाला है, जैसे दस हज़ार प्लस रैंक्स हो गई, ये सारी चीज़ें रैंक्स हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपके कुछ कैटेगरीज है और आपका ये अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से ये कैंपसेज है और ये आपके कुछ प्रोग्राम्स होने वाले हैं, तो आपका कुछ इस हिसाब से रैंक्स निकलेगी, ठीक है। जो भी आपने ट्वेल्थ और प्लस में सी यू ई टी की जो आपका एग्जामिनेशन है, जिस बच्चों ने भरा था उसका सी यू ई टी भी शो होगा, मतलब गिना जाएगा नंबर में। बाई चांस जिस बच्चों ने सी यू ई टी नहीं दिया था उनका सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ के नंबर से आपकी जो रैंक है वो निकल दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आपका कुछ कुछ ये जैसे यूजी प्रोग्राम्स में अगर किसी को बीए प्रोग्राम लेना है, बीए इन ब्यूटी थेरेपी लेना है तो आपका 1910 रैंक है, तो इस हिसाब से आपको जो एडमिशन जो हो जाएगा। यहाँ पे जो मोस्टली बच्चे हैं वो बीबीए के नहीं, आपके यहाँ पे बीसीए के बच्चे, ठीक है, बीकॉम बीसीए के बच्चे हैं। तो यहाँ पे बीएससी जैसे हो गया, बीएससी हो गया, यहाँ पे बीसीए वाले प्रोग्राम जैसे यहाँ पे देख सकते हो BCA programme. UR category लेते हैं हम, जनरल कैटेगरी, ठीक है, ये अन रिजर्व कैटेगरी हो गई बीसीए के लिए, अगर 392 है तो आपका फर्स्ट राउंड में हो जाएगा। कौन से कैंपस में? द्वारका कैंपस में। शकरपुर कैंपस के लिए आपको कौन सा कैंपस जाना पड़ेगा, जैसे ईडब्ल्यूएस के लिए तीन हज़ार पे भी रैंक हो जाएगा, ओ ओ है तो आपका तीन हज़ार बत्तीस सौ पे आपका एडमिशन यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे उसी प्रकार से फिर आपका शकरपुर कैंपस में you are category चाहिए, दो कैंपस में शकरपुर अंबेडकर कैंपस में तो आठ सौ अगर आपकी रैंक आ जाएगी आठ सौ आठ सौ तक तो आपका जो है फर्स्ट राउंड में हो जाएगा। सेम वो था आपका क्या दिल्ली कैंडिडेट्स के लिए था, यहीं पे आउटसाइडर्स के लिए भी सबसे नीचे आपका आउटसाइडर्स के लिए भी है, ठीक है। तो इसी प्रकार से जैसे देख सकते हो आउटसाइडर्स के लिए अगर मान के चलो तो आपका you are category के लिए बी सी ए चाहिए तो फोर फाइव एट, मतलब कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दिल्ली कैंडिडेट से दिल्ली कैंडिडेट से फिफ्टी परसेंट आपको कम नंबर लाना पड़ेगा, तभी आपका जो एडमिशन है वो होगा फॉर द ओनली आउटसाइडर्स के लिए, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका जो है रैंक आएगी। पहले रैंक का आपका वेट करो, जब तक आपकी रैंक नहीं आ जाती जब तक आपका कुछ भी नहीं लेने देने वाला है, ठीक है। सबसे पहले आपकी रैंक आएगी, वेबसाइट अपडेट हो रही है, ये लगभग लगभग ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से फर्स्ट या सेकंड वीक तक आपका जो है ये रैंक आ जाना चाहिए, इसी हफ्ते या तो नेक्स्ट हफ्ते तक आपका आ जाएगा। उसके बाद रैंक होने के बाद, रैंक जैसे ही आ जाएगा उसके बाद आपकी काउंसलिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। काउंसलिंग में आपकी जो है कोर्स प्रेफरेंस फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी कि हमें बी सी ए चाहिए, बी बी ए चाहिए, बी एम एस चाहिए या फिर बी बी एस सी चाहिए, जो भी चाहिए वो आपका कितना आएगा वो आपके काउंसलिंग के टाइम आ रहा होगा, ठीक है। काउंसलिंग के टाइम ही आ रहा होगा। बाकी ये जो पीडीएफ है ये मैं अपने जो ग्रुप में वो डाल दूंगा, ग्रुप का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाई चांस अगर ग्रुप का ग्रुप नहीं चला लिंक तो मुझे व्हाट्सअप कर देना, मैं आपको ग्रुप का में मैं ऐड कर दूंगा, ग्रुप का लिंक भेज दूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ आपकी रैंक आएगी और आपका फिर मेरिट लिस्ट निकलेगा। मेरिट लिस्ट मतलब ही आपकी रैंक होती है, ठीक है। एक बात ध्यान में रख लो और बाकी तो कुछ है नहीं। जब तक रैंक नहीं आती जब तक वेट करो यार, कृपया करके। काफ़ी बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं, एक चीज़ बता दूँ, परसेंटेज के बेस पर जैसे काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं कि ट्वेल्थ में मेरे एट्टी परसेंट है, फिर या फिर नाइन्टी परसेंट है, नाइन्टी नाइन परसेंट है, नाइन्टी वन परसेंट है। तो यार देखो टेंथ ट्वेल्थ के जो नंबर है उस पर हम पता नहीं लगा सकते, ठीक है। उतना हम पता लगा सकते हैं लेकिन उतना एक्यूरेट तरीके से नहीं पता लगाया जा सकता, ठीक है। इसलिए आपको रैंक का वेट करना पड़ेगा। रैंक आपके काफ़ी सारी चीज़ें मैटर के करके जो बनती है वो, इसलिए एडमिशन कभी भी परसेंटेज बेस पे नहीं होता है, रैंक बेस पे होता है डीएसयू में, ठीक है। तो जितनी रैंक आएगी उस हिसाब से आपकी जो है एडमिशन हो रहा होगा। ट्वेल्थ के नंबर हो गए, ठीक है। आपके यहाँ पे किसी ने एस टी एस सी दिया है तो उसका आपका हो गया, ठीक है। किसी का अगर ये डिफेंस कैटेगरी है तो उसका भी अलग रैंक आता है, ठीक है। यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसका अलग रैंक होता है, ठीक है। इसका सी यू ई टी रैंक है, सी यू ई टी को भी मिला के उसको रैंक बनता है, तो वो रैंक ज़्यादा मैटर करती है, इसलिए रैंक पे एडमिशन होता है। परसेंटेज के बेस पे आपका जो है एडमिशन का पता लगाना मुश्किल हो जाता है, इसलिए वेट करो यार दोस्तों, ज़्यादा समय अब नहीं रह गया, आपका अपडेट आता ही होगा और फर्स्ट से सेकंड वीक तक आपका आ जाएगा, तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और आपका B C A B B A आपका जो सिलेक्शन करने का समय है वो आपको काउंसलिंग के टाइम मिलेगा, ठीक है। तो I hope आपसे को समझ में आ होगा। बाकी ये पी डी एफ चाहिए तो आपको कमेंट सेक्शन में आप सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप कर देना। मैं आज जो है ये पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है। फिलहाल चलते हैं बाय, टेक केयर, जिससे कि आपको यहाँ पे आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। बाकी कोई डाउट हो नीचे कमेंट करना मत भूलना। तब तक के लिए चलते हैं बाय, टेक केयर। और अगर मेरा किसी को कुछ भी प्रॉब्लम हो तो यार इस पे नंबर पे मुझे जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सएप कॉलिंग जो भी करना है कर सकते हो। अगर मैं कॉल कट करूँ तो समझ आना मैं बिजी हूँ, तो कृपया करके व्हाट्सएप मैसेज ड्रॉप जरूर कर देना, जिससे कि मैं बाद में आपको रिप्लाई जो है वो दे दूँ, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।